NCR में प्रदूशन के मद्दे नजर हर्याना सरकार ने प्रदेश के चार जिलो गुरुग्राम, फरीदाबाद, सोनीपात और जजजर में अगले आदेश तक स्कूल बंद कर दिये हैं पर्यवरण विभाग के अतिरेक्त मुखे सचिव की और से जारी आदेशों में स्कूल बंद करने को कहा गया है इसी कड़ी में हर्याना के पर्यवरण विभाग ने NCR में पढ़ने वाले प्रदेश के सभी 14 जिलों में निर्मान कारे बंद कर दिये हैं ताकि उनसे उरने वाली धूल की वचह से प्रदूशन ना बढ़े और प्रदेश सरकार ने NCR के 14 जिलों में डीजल के जनरेटर सेट चलाने पर भी पाबंदी लगा दी है साथी विभाग को निर्देश टिये गए हैं कि इन सभी जिलोक में बिजली आप पूर्ती बाधित नहीं होनी चाहिए जारजवान कारी के साथ में समधनाता ओपी शर्मा जुड़ गए हैं ओपी क्या कुछ निर्देश टिये गए हैं और पॉलिशन को कंट्रूल करने के लिए क्या कुछ खास विवस्ता हैं देखी जा रही हैं जिन से कही ना कही पर्यावन प्रदूस्यन होता है या एर पॉलिशन होता है तो उसको चलते वे जो आदेश जारी के जिए उनी को जो है एक बार पीर एस समय के लिए जो है पॉस्ट्पॉन कर दिया गया है तो अब देश्टें की तब तक जारे रहे है क्योंकि फिलाल जो है अगर हम एंस्ट्र की बात करें तो इस पर एंस्ट्र में पॉलिशन बहुत ज्यादा है और कल और कली सुप्रिंपोर्ट में सन्वाई भी वेट है इस सुप्रिंपोर्ट ने इस तरीके से फरकार लगाई है कि पॉलिशन कम नहीं हो रहा है सरकारे कुछ नहीं करते हैं उसी के मद्जा नजर कहीं ना कहीं जो हर्याना सरकार ने भी इस पैसला लिया है तो इसके ताह जो और एंस्ट्र के चार के लिए हैं गुरुगराम फृदाबाग जजर सोनिपत इन सभी में स्कूल बंद रहे कि पांट दिसम्बर को हर्याना में बारिश की संभावना इस होर्कास्टिंग की गये हैं जो एक तिसम्बर से जो है वो मौसम जो हो बदला हुआ अगर इस बीच अगर पांस तारी को बारिश अपके तो जो रहे पॉलिशन है उसमें काफी अस्त्र कमी आएगर उमीर है कि जो है स्कूल और बाकी कारिया जो है वो शुरू हो सकते हैं जी ओपी सुप्रीम कोट में एक रिपोर्ट में ये भी दावा किया था कि सबस्दादा पॉल्यूशन का इस तर प्रदूशन जो बढ़ता है वो बहानों के दूए से बढ़ता है तो उसको लेकर क्या वेवस्ता हैं कि अगर हम बिल्कुल यह सही है कि जो पेट्रो फ्यूल का जो इस्तमाल वाहन करते हैं उनसे जो दूवा निकलता है कारवन डाइक्षाइड कारवन वोन अक्षाइड इससे जाइड़ती बात है कि कहीना के इस प्रदूशन पढ़ाने में सबसे ज्यादा है लेकिन परक कि अगर जा रहे हैं तो पुलिंग करते जाएं और होस्के तो सार्जनीक ट्रांसपोर्ट का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसका इस्किमाल करें बजाए एक लिए आदमी जाने के तो सरकार इस तरह की अपील कर सकते हैं लेकिन वहानों में कमी शायद बहुत कम हुई है परकार की तरफ से एंस्कियार के दिलों में वर्क्रॉम होम के भी जो है काशी तिखे पे निदेश दिये गें प्राइवेट और गॉर्ण्ट टेक्टर में जहां पर काम चल सकता है तो उप्ते माना जा सकता है कि थोड़ा बहुत जो है वहानों में समी आयो भी और तो कह सक सब्सक्राइब के सरकार द्वारा सभी व्यवस्ताइब कर ली गई है अब जरूरत है जनता के सही हो की तमाम चानकारी साचा करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका पंजाब के गुर्दासपूर जिले में आडी-एक्स मिलने के बाद अब टिफन बम और चार हैंड ग्रिनिट मिलने से खड़कंप मच किया है पुलिस से तलाशी अभ्यान के बाद गुर्दासपूर के सलेमपूर एरियन रोड शेतर में एक बैग में ये टिफन बम और हैं परामत किये थे और इसके बाद से ही गुर्दासपूर सदर थाना की पुलिस ने एक टेफन बाम और साथी चार हैंड ग्रिनिट बरामत किये हैं पुलिस ने हत्यारों को कब से मिलेकर जाश्रू कर दी है हर्याना के अलग-अलग इलाकों में बार बार रख रखाव के अभाव में करोडों का गेहू हर साल बरबाद हो रहा है हाल ही में यमुना नगर के बिलासपूर में 80 लाक से अधिका गेहू खोले आस्वान के नीचे रखने की वज़ह से बरबाद हो गया इसी को लेकर हर्याना वियर हाउस कॉर्पोरेशन ने रख रखाव का काम निची कंपनी को देने का फैसला लिया है कॉर्पोरेशन की चेर्मेन नियान पाल रावत्ते मीडिया से बास्चित करते हुए कहा कि 9 लाक मिट्रिक टन गेहू के रख रखाव के लिए कंपनी को ऑनलाइन टेंडर दिया किया है और कंपनी की जिम्मेदारी रख रखाव से लेकर मरमत तक होगी और उन्हें कहा कि बार बार रख रखाव को लेकर दिक्कत आती है उसके साथ एक एंग्रीमेंट हमारा हुआ है जिसमें प्रिक्रियमेट स्कॉर्टिरटी और मेंटेर्स वोस सारी चीज़ें प्राइवेट कमडी देखेगी और उसके स्कुर्टी के हमके अच्छी मात्रा में जम्हावोगी तक यह सूचना मिली कि जो बलास्पर मंडी है इसमें हमारा जो ओपन प्रेंट परमाल लगा हुआ है वह रहाउस का जो मरगय हुआ है वो काफी मात्रा में खराब हुआ है तो जैसी हमें पता रहा तो हमें इसका निरिक्षन करने के लिए हम पहुचे हैं यमुना नगर में पहुचकर नैशनल ग्रीन ट्रिबियोनल की गठित निगरानी समीती में बैठा की गई अध्याक्षर प्रितम पाल सिंग ने विश्वभर में बढ़ते प्रदूशन पर गहरी जो बेचना और रखना अपराद हैं इस पर भी सकती होनी चाहिए मताबक उन प्लैंज में किसोलिड वेस्ट को कैसे भीट्मेंट करना है प्लास्टिक का कैसे करना है दूसरा आज कंस्ट्रक्ष अğ snaटीमॉलिशन का कैसे करना है स्टीटियल जो वेस्ट है आप देखते रहिए जनतंत्र टीवी खबरों का सिल्सिला लगतार ज़ारी है